नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit inspiresindia पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में टीचर्स दिवस के दिन इस खास प्रकार की जानकारी के साथ। असल में ये जानकारी थोड़ा मनोरंजन के लिए ज़्यादा है, है तो रियल खबर, लेकिन इसमें मनोरंजन बहुत ज़्यादा छुपा हुआ है, मुझे ऐसा लगा। इसी कारण से हमने इसको यूज़ करते समय भी इमोजीज के साथ भी हम अपनी हंसी नहीं रोक पाए, इसलिए हमने आपके साथ कुछ साझा यूं ही किया है। हाल ही में क्या हुआ कि लंदन से एक कार चोरी हुई और कार मिली वर्तमान में पाकिस्तान के अंदर। अब लंदन से कार चोरी हुई और उसका नाम था बेंटले, और साहब बेंटले पाकिस्तान में मिली तो इसका मतलब ये है कि भाई साहब क्या आप इतनी गरीबी आ गई है क्या कि आप अंतर्राष्ट्रीय चोरी कर रहे हैं, हैं? आतंकवाद से ऊपर भी अब इनको लगता है एफ ए टी एफ जो है वो कोई क्राइटेरिया बनाएगा इनकी चोरी को रोकने करने के लिए। साथियों आकर आप थोड़े से आंकड़े देखें पाकिस्तान के बारे में तो आंकड़े कुछ इस प्रकार से हैं जनाब कि पाकिस्तान इकोनॉमिक कंडीशन जो है ना वो लगातार डिटोरिएट होती जा रही है, ये सब जानते हैं। आर्थिक स्थिति के साथ साथ आप ये भी जानते हैं कि पाकिस्तान में बाढ़ आई है जिसकी वजह से सैंतीस परसेंट आबादी इनके यहाँ पर गरीबी रेखा के नीचे चली गई है। ऐसी स्थिति में बड़ा विषय ये बनता है कि क्या साहब ब्रिटिश गवर्नमेंट का ये कहना आपके लिए सही है क्या कि जब भी गरीबी बढ़ेगी, इकोनॉमिक क्राइसिस बढ़ेगा, तो क्राइसिस के साथ साथ क्राइम बढ़ेगा। तो क्या ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा जो जानकारी साझा की गई है चार सितंबर को, यानी कि कल, ये सही है क्या? क्योंकि अल्टीमेटली दो चीजें एक साथ रिलेट हो रही हैं। क्या कि हालत बहुत खराब है, स्थिति बहुत खराब है, ब्रिटिश गवर्नमेंट इस प्रकार से बातें बोल रही है, और ऐसी बातों के तुरंत बाद अचानक पता चलता है कि एक लग्जरी कार जिसकी शुरुआती कीमत साढ़े पांच करोड़ रुपए से शुरू होती है, जिसका नाम बेंटले है, ये कार अपने आप में एक शान की चीज मानी जाती है। दुनिया के बहुत सारे रईस इसको ऑन करते हैं। मार्केट में अभी तक लगभग सात हजार के आसपास ही ये गाड़ी है कुल मिलाकर वर्ल्ड वाइड, ऐसा आंकड़ा मुझे नेट से प्राप्त हुआ। इंडिया में भी बहुत बड़े-बड़े स्टार्स इस गाड़ी को मेंटेन करते हैं। ऐसी स्थिति में अचानक ये सुर्खी बनती है और सुर्खी बनती है कि luxury Bentley Mulsanne stolen from London recovered in Karachi. भाई साहब ब्रिटिश सरकार जो बोल रही थी कि हमारे यहां से क्राइम बढ़ रहा है क्योंकि गरीबी बढ़ रही है लोगों के बीच में, तो क्या वो पाकिस्तानियों को ध्यान में रख के बोला गया था क्या? क्यों? क्योंकि चार तारीख की ये खबर भी है जिसमें ये न्यूज निकल कर आती है कि लग्जरी बेंटले चोरी हुई थी कर-, लंदन से, यूके से, और मिलती है कराची के अंदर, और ये खबर पूरी दुनिया के अंदर एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय किरकिरी के रूप में सामने आती है। साथियों लग्जरी कार बेंटले जो है वो कराची में मिली कैसे, आज के सेशन में आप इस बारे में भी जानेंगे कि पता कैसे चला कि साहब ये वो कार है और यहां पर मिली है। और फिर बेंटले रखने वाला, क्योंकि इंडिया के अंदर भी बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज, चाहे वो युवराज सिंह हो, विराट कोहली हो, है ना, फिल्म स्टार्स में भी काफी सारे, चाहे अभिषेक बच्चन हो, आमिर खान हो, ये लोग इस गाड़ी को मेंटेन करते हैं, अक्षय कुमार हो। तो ये गाड़ी जब इसको इतने लोगों के द्वारा मेंटेन की जाती है तो निश्चित ही वहां जब पाकिस्तान में किसी ने मंगाई होगी तो कोई पैसे वाला आदमी रहा होगा, उसने मंगाई कैसे होगी, ये बात जानने का विषय है। इस गाड़ी की खासियत मैं आपको बताता हूं। कहते हैं इस गाड़ी में जो भी फीचर आपको चाहिए आप अपने हिसाब से इसके अंदर डलवा सकते हैं। बेंटले मूलतः एक ब्रिटिश कंपनी है, लेकिन इस ब्रिटिश कंपनी को वर्तमान में फॉक्स वैगन जो कंपनी है जर्मन की, उसके द्वारा मेंटेन किया जाता है, यानी कि एक तरह से फॉक्स वैगन की सब्सिडरी कंपनी बन चुकी है। वही फॉक्स वैगन जो इंडिया में ऑडी लेकर आती है, वही फॉक्स वैगन जो इंडिया में अपने फॉक्स वैगन ब्रांड के नाम से भी आती है, है ना। फॉक्स वैगन की बहुत सारी गाड़ियां हैं, ये जर्मन ब्रांड है। वर्तमान में बेंटले को कहा जाता है कि कवर फॉक्स वैगन के द्वारा ही किया जाता है। अच्छा, तो ऐसी कंपनी जो कि हर चीज आपके हिसाब से मर्चेंडाइज करके बनाती है या फिर आपके हिसाब से एक एक चीज कस्टमाइज करती है कि आप बताइए इसमें किस तरह का लेदर चाहिए, आप बताइए इसमें किस तरह का कट चाहिए, आपकी हर एक चीज को ध्यान में रखकर, आपको जैसा एम्बियंस पसंद है, कलर पसंद है, कोटिंग पसंद है, उनको ध्यान में रख करके ये गाड़ी बनाई जाती है। तो भाई साहब रईस लोगों की पसंद है ये, लेकिन साहब रईसी खरीदने से ही थोड़ी आती है, चुराने से भी आती है। यही तो हुआ है पाकिस्तान के अंदर कि इस नायाब सी जो गाड़ी है इसको चुरा करके लंदन से चोर लेकर के आ गए। अब सवाल बनता है पता कैसे चला किसी को कि साहब ये गाड़ी वही वाली है? तो साहब इसका पता चला इस गाड़ी की एक विशेषता से, और वो था इसके अंदर लगा हुआ ट्रेसिंग सिस्टम। ट्रेसिंग सिस्टम यानी कि इसके बारे में ये पता लगाने का सिस्टम कि गाड़ी चल कहां रही है। ट्रेसिंग सिस्टम से इसके बारे में पता चला। अब सब ट्रेसिंग सिस्टम क्या है? अब ट्रेसिंग सिस्टम के बारे में क्या है ना साथियों, कि ये गाड़ी हर प्रकार से सुरक्षित भी मानी जाती है। सुरक्षित से मतलब अगर चोर चुराने आए तो इसके अंदर एक ऐसी ट्रैकिंग डिवाइस लगी हुई है कि वो दुनिया में कहीं भी जाए ऑनर को पता रहेगा कि वो गाड़ी कहां पर है। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के अंदर कस्टम एनफोर्समेंट एजेंसी को यह जानकारी दी गई लंदन की नेशनल क्राइम एजेंसी के द्वारा, यूके की नेशनल क्राइम एजेंसी के द्वारा, कि हमारी एक गाड़ी की लोकेशन आपके कराची में आ रही है। फिर क्या था, कराची के अंदर कस्टम वाले ऑफिसर जो पाकिस्तान के हैं वो पहुंचते हैं। लेकिन आप देखिए आयरनी देखिए इस बात की कि ये जो गाड़ी पाकिस्तान में आई होगी, ये कराची के इस बंगलों के बाहर की फोटो है, लेकिन आप इसके बारे में विचार करिए कि ये जब गाड़ी कराची में आई होगी उस समय भी तो कोई हवा में से तो टपकी नहीं होगी, आई होगी कस्टम विभाग के माध्यम से ही। तो जो चुराने वाले लोग थे वो कितने क्रिएटिव रहे होंगे, क्योंकि बेंटले ला रहे हैं वो। तो बेंटले लाए तो उन्होंने ये दिखाया कि वो किसी पूर्वी यूरोप के राजनयिक की गाड़ी को लेकर आ रहे हैं, पाकिस्तान में लाते हैं, पाकिस्तान का नंबर उस पर चढ़ाते हैं, पाकिस्तान का नंबर चढ़ा करके पाकिस्तान के किसी रईस आदमी को इसे बेच देते हैं। पाकिस्तान के जमील शेख नामक एक व्यक्ति हैं, उनको बेच दिया गया, शफी नामक व्यक्ति हैं, उनको बेच दिया गया। नए नंबर हो चुकी, नई गाड़ी हो चुकी, तो सभी ने उनको बधाइयां भी दे दी होंगी कि बधाई हो बेंटले ले आए हो। और वो भी सीधा इन्होंने कहा यह होगा कि हम एक्सपोर्ट इंपोर्टेड गाड़ी मंगाए हैं, बाहर से इंपोर्ट होकर गाड़ी आई है, तो बधाइयां भी ठीक ठाक मिली गई होंगी। मतलब वर्तमान में इस गाड़ी की कीमत जो कि चोरी होकर खड़ी है यहाँ पर, ये 3.22 करोड़ रुपए इसकी लागत कीमत है, ठीक है ना। तो अब साहब पता कैसे चला, तो असल में इसके बारे में चोरों, चोर जो हैं वो ये तो जानते थे कि हम गाड़ी ले आए, नंबर प्लेट वगैरह सब बदल दिए, लेकिन इसका जो ट्रैकिंग सिस्टम था ना, जिसके माध्यम से ट्रैकर्स जो लगे हुए थे, उसको ये ब्लॉक नहीं कर पाए। तो बेंटले का जो ट्रैकर सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। ये कहा जाता है कि इसके अंदर बहुत ही नायाब चीज़ जो है वो ट्रैकिंग सिस्टम ही है कि आप चाह करके भी उसे ब्लॉक नहीं कर पाओगे, और हुआ भी यही, ये इसको ब्लॉक नहीं कर पाए और कार जो है वो पकड़ी गई।
कार जो है वो पाकिस्तान के साथ साथ रजिस्टर्ड थी और इसके साथ साथ साथियों, मतलब चोरी का भी एक लिमिट होता है भाई। चोरी चोरी करने वाला गोल्ड चुराए, क्या चुराए, ये भाई साहब गाड़ी उठा करके ले आए है ना, और भाई साहब गाड़ी भी उठा करके लाए, बेच भी दी और अंतर्राष्ट्रीय किरकिरी भी करा ली। इस प्रकार से ये चीजें निकल कर आई, दुनिया के सामने ये निकल कर आई। वर्तमान में इस रैकेट के मास्टरमाइंड की तलाश चल रही है। पुलिस मान रही है कि साहब ये डॉक्यूमेंट तो फर्जी बनाकर ले आए। फिर आप जानेंगे कि साहब एक बात बताइए, कंफर्म कैसे किया कि ये गाड़ी वही है? चेसिस नंबर से कंफर्म किया गया। गाड़ी को खोल के देखा गया तो चेसिस नंबर मिलाए गए तो वही वाले नंबर मिले। इस गाड़ी की खासियत में मैं बताऊं तो बेंटले मल्सन जो है ना वो मार्केट में 5.56 करोड़ रुपए की पड़ती है। इसका एक वेरिएंट जो है ना, सभी एक ही वेरिएंट आता है, ऑटोमेटिक आता है, 21 रंगों के विकल्प के साथ में ये उपलब्ध होती है। गजब था सर। मेरे द्वारा बहुत सारा आशीर्वाद आप सभी साथियों को, जो आप लोगों ने अपना प्यार मेरे साथ इतने समय तक बरकरार रखा। आप सब इतना सारा प्यार रखते हैं, इसलिए आपसे कुछ मांगने का शिक्षक दिवस पर मन भी कर रहा है, और वो मन ये है कि सेशन के अंत में सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। यानी कि ankit inspires india का जो सब्सक्राइब बटन है ना, वो आज आपकी तरफ से मेरे तरफ भेजी गई भेंट होगी। तो मैं देखता हूं कितनी भेंट मुझे प्राप्त हुई, कितनी गिफ्ट्स मुझे मिली। आपका समय शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।